स्वागत है आपका Business this week में। मैं हूं naresh soni. शेयर बाजार ऐतिहासिक ऊंचाइयों पर है, जहां एक और निवेशकों में जबरदस्त उत्साह है तो कहीं कुछ आशंकाएं भी हैं, डर भी है। डर ये कि अब मुनाफा कमाकर शेयरों को बेच दें या और तेजी के रुझान पर भरोसा करें, बने रहें। सवाल यह भी है कि जो लोग इस रैली में कमाई करने से चूक गए उनके लिए अब नया निवेश का मौका कहां है। ये सब और पिछले हफ्ते की बाजार की आपके काम की कई खबरें अगले आधे घंटे में हम देखेंगे। सबसे पहले देखते हैं कि बाजार कैसा रहा। अगर nifty की बात सबसे पहले करें, क्योंकि सबसे पहले अगर देखना होगा तो दस हजार nifty ये पहली बार हुआ और लगातार तीन दिन तक दस हजार के ऊपर सस्टेन किया। यह अद्भुत है क्योंकि दस हजार के ऊपर एक बड़ा रेजिस्टेंस लोग कह रहे थे कि चला जाएगा लेकिन छू के वापस नीचे आएगा, वो मौका लोगों को नहीं मिला। हफ्ते भर में एक परसेंट की बढ़त यहां पर nifty ने दिखाई है। Sensex बत्तीस हजार के ऊपर चला गया, बत्तीस हजार तीन सौ पर करीब करीब एक फीसदी की बढ़त यहां पर भी देखने को मिली है। देखिए बाजार में जो माहौल है, सेंटिमेंट वो बहुत मजबूत इस वक्त बना हुआ है। काफी सारी चिंताएं भी थी, खासतौर पर चीन के साथ जो एक स्टैंड ऑफ है, तनाव बढ़ा है, कोई असर नहीं हुआ। बावजूद इसके अच्छी खबरें शायद ज्यादा थी। आईएमएफ ने मजबूत ग्रोथ का भरोसा जताया, आरआईएल ने बोनस शेयर का ऐलान किया एक दशमलव एक का, तो क्योंकि आरआईएल रिलायंस इंडस्ट्रीज सबसे बड़ा शेयर है, सबसे भारी शेयर है, जब वो चलता है तो बाजार उसके पीछे चलने लगता है, तो उसका भी एक असर यहां पर देखने को मिला है। मझोले शेयरों में भी हमने खरीदारी देखी दिग्गजों के अलावा, और छोटे शेयरों में भी खरीदारी देखने को मिली है। इसके अलावा जो अमेरिकी फेड की बैठक हुई, दो दिन की बैठक चली, उसमें भी कोई बदलाव स्टैंड में नहीं हुआ, तो उसने भी कहीं ना कहीं बाजार को भरोसा दिया कि अभी जो रुझान है वो बदलेगा नहीं। इसके अलावा एक पॉलिटिकल खबर भी थी, जो बिहार में नीतीश कुमार बीजेपी में चले गए, उसने कहीं ना कहीं केंद्रीय सरकार को और मजबूत किया, जिसने भी बाजार का जो माहौल है खरीदारी का वो बनाए रखने में मदद की है। तो ये चार बड़े इंडेक्सेस की बात हो गई। अगर हम देखें कि इंडेक्स वाइज कि कहां पर कितनी क्या खरीदारी हुई है, बैंक सबसे ज्यादा खरीदारी पिछले कई हफ्तों में भी अगर आप देख लें तो बैंक शेयर सबसे तेज दौड़ रहे हैं, ये तेजी अभी बरकरार है। एफएमसीजी में एक परसेंट की यहां पर बढ़त हमने हफ्ते भर में देखी है और कंज्यूमर ड्यूरेबल में भी खरीदारी दिखी। लेकिन चिंता की बात जहां है वो है फार्मा स्टॉक। फार्मा स्टॉक की पिटाई जारी है। इस तेजी के बाजार में भी करीब करीब चार फीसदी की गिरावट एनएसई फार्मा इंडेक्स में हमने इस हफ्ते आते हुए देखी है। अब बात करते हैं कौन से स्टॉक है जहां पर हमने अच्छी खरीदारी देखी। इस हफ्ते के हीरो कौन है? इस हफ्ते में यस बैंक सबसे ऊपर, हफ्ते भर में ही साढ़े सोलह करीब सत्रह फीसदी कहें तो गलत ना होगा, सत्रह फीसदी की बढ़त यहां देखने को मिली है। खबर एक तो मुनाफा बहुत बेहतरीन, बत्तीस फीसदी मुनाफा इस क्वार्टर में पहली तिमाही में बढ़ते हुए दिखाई दिया और उसके बाद पंद्रह ब्रोकिंग हाउसों ने खरीदारी की सलाह दी है यस बैंक में, जिसका पूरा फायदा इस काउंटर ने उठाया है। एचडीएफसी की बात करें, एचडीएफसी में मुनाफा भले ही गिरा लेकिन उसके बावजूद काउंटर चढ़ा है। इसकी वजह क्या है यह भी देखते हैं, क्योंकि सब्सिडरी जो कंपनी की एचडीएफसी लाइफ, उसमें साढ़े नौ फीसदी जो हिस्सा है वो आईपीओ के जरिए एचडीएफसी बेचने जा रही है। इस खबर से इस काउंटर में खरीदारी हमने देखी है। एचडीएफसी बैंक की बात करें, मुनाफा अच्छा रहा, करीबन बीस फीसदी तक मुनाफा बढ़ा है, तीन हजार आठ सौ अट्ठानवे करोड़ का मुनाफा हुआ, जिसके बाद एचडीएफसी बैंक में भी खरीदारी दिखी। और क्रेडिट सुइस ने इस मुनाफे के बाद जो टारगेट था आउट परफॉर्म का वो ग्यारह परसेंट और बढ़ा दिया और उन्नीस सौ पचपन रुपए का लक्ष्य दिया, यानी मौजूदा स्तरों से भी एक अच्छी खासी बढ़त यहां पर एक्सपेक्ट कर रहा है। इंडसइंड बैंक, क्योंकि बैंक शेयरों में जो खरीदारी है उसका फायदा इंडसइंड बैंक को भी मिला। ऐसी कोई पर्टिकुलर खबर नहीं थी स्टॉक को लेकर, लेकिन पूरे पैक में जो खरीदारी हो रही है, बैंक शेयरों में जो खरीदारी हुई है, उसको देखकर इंडसइंड बैंक में भी खरीदारी देखने को मिली। अब बात करते हैं उन स्टॉक्स की जिन जहां पर हमने दबाव देखा है इस हफ्ते। इस हफ्ते के जो जीरो स्टॉक्स अगर कहें वो है डॉक्टर रेड्डीज। फार्मा शेयरों में जो बिकवाली है उसका असर तो है ही। इसके अलावा पहली तिमाही में सत्तावन फीसदी मुनाफा कंपनी का गिर गया, जिसके बाद स्टॉक में एक तेज मार हमने देखी है। छियासठ करोड़ मुनाफा खाली रह गया डॉक्टर रेड्डीज का, और ओवरऑल जो पैक में सेक्टर में जो दबाव है वो दबाव तो खैर है ही। इसके अलावा गिरने वाले शेयरों में दूसरे नंबर पर नाम है ल्यूपिन का, यानी एक और फार्मा स्टॉक सात फीसदी टूटा। इसकी वजह है कि यूएस एफडीए, एफडीए जो है अमेरिकी दवा नियामक जो है वो पीतमपुर प्लांट के यूनिट वन का उसके निरीक्षण की पहले खबरें आई और वीक खत्म होते होते तक वो निरीक्षण पूरा हो गया, लेकिन काउंटर की पिटाई अच्छी खासी हो गई इस डर से कि पता नहीं क्या निकल के आ जाए और उसका कारोबार अमेरिका में इससे क्या कितना प्रभावित होगा। इसके अलावा अगर हम स्टॉक्स की बात करें जो इस हफ्ते गिरे हैं तो डॉक्टर फार्मा और ल्यूपिन के अलावा एक्सिस बैंक, एक तो मुनाफे सुस्त रहे, चौदह फीसदी सोलह फीसदी तक यहाँ पे मुनाफा गिरा है। इसके अलावा शिखा शर्मा जो एमडी और सीईओ है उनका कार्यकाल बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा, इसको लेकर एक असमंजस की स्थिति बाजार में थी, लेकिन बाद में खबर आई कि उनका कार्यकाल तीन साल तक के लिए बढ़ा दिया गया है शिखा शर्मा का, शिखा शर्मा का। तो कुल मिलाकर ये सारी वजह जिससे एक्सिस बैंक टूटा। और टाटा मोटर्स डीवीआर ट्रांसपोर्टेशन कारोबार में सुस्ती देखने को मिल रही है, बुकिंग कम हुई है, जीएसटी का इंपैक्ट है, जो हॉलेज रेट है वो बीस फीसदी तक गिर गए हैं ट्रांसपोर्टेशन के, तो उसका असर हमने टाटा मोटर्स के डीवीआर में देखा। तो ये तो रह गई स्टॉक्स की बात। हम बात करते हैं कि करना क्या होगा। इसके लिए हमारे साथ आज गेस्ट हैं के के मित्तल साहब हमारे साथ हैं। सर आपका बहुत बहुत स्वागत है, Venus India finance asset finance के हैं। आ, सर दस हजार पे nifty आ गया, कितना टिकाऊ है, कितना टिकेगा, ये एक डर है जो कारोबारियों के बीच में है, इसका जवाब आप दर्शकों को दीजिए।
जी। देखिए, nifty जिस स्तर पर इस समय ट्रेड कर रहा है, डेफिनेटली उत्सुकता ज़रूर है, अनिश्चितता का भी माहौल है, क्योंकि जिस तरह से रेवेन्यू और अर्निंग ग्रोथ कैचअप करना था, कैचअप नहीं कर पाया, तो उसको लेके एक विशेष तौर पे कंसर्न है। लेकिन पॉजिटिव साइड में जीएसटी का इम्प्लीमेंटेशन हो गया। अब आने वाले समय में अगले सप्ताह क्रेडिट पॉलिसी आएगी आरबीआई की, उस पर भी ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि इस बार 25 बेसिस पॉइंट इंटरेस्ट रेट में कमी आएगी, तो ये एक पॉजिटिव क्यू मार्केट में लेके चलेंगे। उधर डॉलर की थोड़ी थोड़ी वीकनेसेस देखी जा रही हैं, जिससे पूरे जो Stock Market में है काफ़ी एक पॉजिटिव महल है।
हम्म।
अगर हम देखें तो एक जो कंसर्न मेजर है अर्निंग्स, क्योंकि अर्निंग्स ग्रोथ में इतनी अच्छी बढ़ोतरी नहीं देखी गई और अर्निंग्स का कैचअप करना काफ़ी इम्पोर्टेंट है शेयर बाज़ार के लिए। अगर हम मार्केट की बात करें तो 10,200 के ऊपर के लेवल पे ट्रेड कर रहा है nifty और Sensex तकरीबन 32,000 से ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो डेफिनेटली जिस स्पीड से मार्केट बढ़ा इस वर्ष अगर देखें ईयर टू डेट रिटर्न 22% की देखने को मिली मार्केट में और पूरे साल की लगभग कोई सत्रह अठारह परसेंट देखने को मिली।
हम्म। जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो मैं समझता हूँ कि इस स्तर पे जो मार्केट है वहाँ एक जो स्तर है काफ़ी असमंजस का स्तर है और उस पे निवेशकों को क्या करना चाहिए ये एक
जी। ये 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 एक असमंजस जरूर है सर, इसलिए तो लोग आपसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आप बताइए कि अब इस इस असमंजस से बाहर निकलने का रास्ता क्या है।
जी।
जो लोग चूक गए इस रैली से, क्या वो इन स्तरों पर निवेश कर सकते हैं? क्या करना है तो वो कौन से सेक्टर होंगे जहां पर नजर रखें?
देखिए, मेरा अपना विचार ये है कि यहाँ पे अगर तो ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं तो डेफिनेटली थोड़ा प्रॉफिट टेकिंग की बात करें, क्योंकि यहाँ से अ, अभी बढ़ना, जितने भी पॉजिटिव क्यूज़ थे वो मार्केट में आ चुके और वो एक तरीके से प्राइस इन हो गए और मार्केट इस समय 25-26 पी मल्टीपल पे ट्रेड कर रहा है, हिस्टोरिकल हाई पर है, अपने एवरेजेस से कोई 25% ऊपर की तरफ ट्रेड कर रहा है। तो मैं समझता हूँ कि थोड़ा सा रिस्क ज़रूर है, लेकिन अभी भी अपॉर्चुनिटीज़ काफ़ी हैं। अगर अगर बाज़ार में थोड़ा बहुत करेक्शन देखने को मिले तो डेफिनेटली एक बाज़ार अच्छा हो जाता है निवेश करने के लिए और निवेश करने लायक stocks mid cap, small cap और लार्ज कैप काफ़ी बड़ा दायरा देखने को मिलेगा।
जी।
अंडर परफॉर्मर स्टॉक को अगर देखें और उसमें थोड़ी बहुत रिसर्च करें तो अभी भी अपॉर्चुनिटीज़ काफ़ी है। नहीं तो म्यूचुअल फंड का जो माध्यम है उससे डेफिनेटली आप निवेश कर सकते हैं।
ठीक है।
और हमने देखा कि जो निवेश की जो प्रतिक्रिया है म्यूचुअल फंड के माध्यम से वो काफ़ी बढ़ती भी दिखाई दे रही है और उनका जो रिटेल इन्वेस्टर का जो पार्टिसिपेशन है वो भी काफ़ी अच्छा देखने को मिला।
बिल्कुल, जब बाजार तेज बढ़ता तो अक्सर हम ये देखते हैं कि म्यूचुअल फंड के जो ग्राहक हैं वो बढ़ जाते हैं और ऐसे में लगातार सलाह आपको यही होती है कि जब बाजार इतना तेज हो और समझ में ना आए कि करना क्या है तो बेहतर है कि आप म्यूचुअल फंड के जरिए इन्वेस्ट करें। अगर आप बाजार को ठीक से ट्रैक नहीं कर पाते, नहीं समझते हैं, तो जो समझते हैं उनकी सलाह आप जरूर लीजिए। अब कुछ खबरों की ओर रुख करते हैं। दरअसल अगले हफ्ते बाजार की सबसे ज्यादा अगर नजर कहीं होगी तो वह है क्रेडिट पॉलिसी। 2 अगस्त को क्रेडिट पॉलिसी आएगी और इस बार उम्मीदें ज्यादा हैं, क्योंकि जहाँ थोक महँगाई दर एक फीसदी के नीचे आ चुकी है जो कि 11 महीने में सबसे कम है, तो वहीं खुदरा महँगाई दर भी अप्रैल से लगातार गिर रही है और अब जून में ये एक दशमलव पांच फीसदी पर आ गई है, जो कि आरबीआई के न्यूनतम लक्ष्य जो कि दो फीसदी है उससे भी आधा फीसदी कम है। क्रेडिट रेटिंग एजेंसी इकरा का अनुमान है कि 2 अगस्त की पॉलिसी में ब्याज दर चौथाई फीसदी घटाई जा सकती है। इसकी वजह जहाँ महँगाई दर में कमी है वहीं अच्छा मानसून भी है। अच्छा मानसून इस बात की तस्दीक करता है कि आने वाले महीनों में महँगाई दर काबू में रहेगी। ऐसे में आरबीआई एक बार ग्रोथ को सहारा देने के लिए ब्याज दरों में कटौती कर सकता है। मित्तल साहब, आप बताइए आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं? एक तो आरबीआई क्या इस बार पॉइंट टू फाइव परसेंट का रेपो रेट कम करेगा क्या, और करता है तो बाजार और ऊपर जाएगा क्या?
देखिए, बाजार में जिस तरह के अनुमान लगाए जा रहे हैं या एक्सपेक्टेशंस हैं, हमने देखा पिछले दिनों बैंकिंग स्टॉक्स में काफ़ी रैली देखने को मिली। तो ये रैली एक तो जो प्राइवेट सेक्टर बैंक्स थे उनके काफ़ी अच्छे नतीजे थे और जो पब्लिक सेक्टर बैंक्स में थे उनमें भी हमने देखा कि चुनिंदा स्टॉक्स में काफ़ी अच्छी रैली को देखने को मिली। और जो बॉन्ड के प्राइसेस हैं, टेन ईयर ट्रेजरी जिसको हम बोलते हैं, वो भी नीचे की तरफ, मींस यील्ड जो है वो नीचे की तरफ आ रही है। तो यही दर्शाता है कि अगले सप्ताह 25 basis point rate cut expected है मार्केट में। लेकिन इसके लिए दोनों तर्क हैं कि क्या बैंक आने वाले समय में further 25 basis point rate cut pass on कर पाएगा कंज्यूमर्स को, वहाँ एक अंकुश है।
चलिए, आरबीआई कर भी देगा तो बैंक इसको पब्लिक तक आगे बढ़ाएँगे कि नहीं अपने ग्राहकों तक, ये एक बड़ा सवाल जरूर रह जाएगा। देश के दिग्गज सरकारी बैंकों में बड़ी गड़बड़ चल रही है। कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल यानी सीएजी ने सरकारी बैंकों के मुनाफे पर गंभीर सवाल उठाए हैं। संसद में पेश की गई अपनी रिपोर्ट में सीएजी ने कहा कि सरकारी बैंकों ने अपने मुनाफे बढ़ा चढ़ा कर दिखाए हैं। रिपोर्ट के मुताबिक कुल 12 सरकारी बैंकों में नेट प्रॉफिट जितना था उससे ज्यादा दिखाया गया। इस गड़बड़ी में सबसे ऊपर बैंक ऑफ महाराष्ट्र का नाम है। इसके अलावा Oriental Bank of Commerce, Allahabad Bank और सिंडिकेट बैंक के नाम शामिल है। इन 12 सरकारी बैंकों में प्रोविजनिंग की गड़बड़ी पाई गई, यानी जितना बैंकों का एनपीए था उसके मुताबिक प्रोविजनिंग नहीं की गई। प्रोविजनिंग कम करने की वजह से जो नेट प्रॉफिट था वो ज्यादा दिखने लगा। मित्तल साहब, बैंक बहुत तेज भागे और इस तेज दौड़ के बाद अब जो खबर आई वो कहीं ना कहीं बहुत परेशान करने वाली है। भरोसे पर सवाल उठेगा सरकारी बैंकों को लेकर।
देखिए, जहाँ तक प्रोविजनिंग का सवाल था या एनपीए रिकॉग्निशन का सवाल था, उसमें आरबीआई भी काफ़ी सतर्क है और ऑफ लेट जितनी भी गाइडलाइंस आई हैं वो इसी को दुरुस्त करने के लिए आई हैं, क्योंकि उसमें काफ़ी अनसर्टेनिटी और काफ़ी जो बैंक के प्रोविजनिंग्स थे उसमें काफ़ी इश्यूज निकल के सामने आए। तो अब जो मुनाफे को नहीं दर, दर्शाना या ऊपर की तरफ दर्शाना या प्रोविजनिंग नहीं करना, वो संभव नहीं हो पाएगा under the new RBI guidelines and policies. ये बात ज़रूर है कि पिछले दिनों हमने देखा कि
नहीं, निवेशकों को डरने की जरूरत है क्या? क्योंकि लोगों ने बहुत इन्वेस्ट कर दिया इस रैली में, बैंकों में काफी इन्वेस्ट किया है।
देखिए, जहाँ तक निवेशकों का सवाल है, मैं समझता हूँ कि निवेशकों ने जो एक्सपोजर लिया है पीएसयू बैंक्स में, वो काफ़ी लिमिटेड एक एक्सपोजर लिया है। जहाँ तक प्राइवेट सेक्टर बैंक्स हैं, वहाँ इस तरह की इश्यूज नहीं हैं।
सर, इस खबर में बताइए, चिंता की बात है कि नहीं निवेशकों के लिए?
नहीं, जहाँ तक चिंता का सवाल है, मैं समझता हूँ कि बिल्कुल चिंता की बात है, लेकिन उसके साथ साथ जो आरबीआई ने पिछले तीन वीक से जो गाइडलाइंस इशू करी हैं, उसको अगर हम ध्यान में रखें तो प्रोविजनिंग ना करना या मुनाफा ऊपर की तरफ दर्शाना या दिखाना, वो मेरे ख्याल से अब संभव नहीं हो पाएगा।
हम्म। अब संभव नहीं हो पाएगा, लेकिन पकड़ा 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 गया है कि इन लोगों ने किया ऐसा, जो कि बड़ी चिंता की बात जरूर है।
लेकिन लेकिन पकड़ा गया जी,
और क्योंकि ये शुक्रवार को बाजार बंद होने के बाद की खबर है, तो माना जाए कि आने वाले हफ्ते में या कम से कम शुरुआती एक दो दिन में कुछ दबाव दिखा देखा जा सकता है इन काउंटर्स में।
इसका इम्पैक्ट पड़ेगा।
तो सरकारी बैंकों को लेकर तो निवेश में सावधानी बरतनी पड़ेगी आपको, लेकिन निजी बैंकों का क्या हाल है जरा वो भी देखिए। देश के सबसे बड़े निजी बैंक आईसीआईसीआई बैंक का मुनाफा पहली तिमाही में आठ फीसदी गिरा है। ये दो हजार दो सौ बत्तीस करोड़ रुपए से घटकर दो हजार उनचास करोड़ रुपए हो गया। इस दौरान बैंक की ब्याज आय में हालाँकि बढ़त हुई है, यह आठ दशमलव चार फीसदी बढ़कर पांच हजार पांच सौ नब्बे करोड़ रुपए पर आ गई है। तिमाही दर तिमाही आधार पर ग्रॉस एनपीए सात दशमलव आठ नौ फीसदी से बढ़कर सात दशमलव नौ नौ फीसदी हो गया। नेट एनपीए में भी बढ़त देखने को मिली है। आईसीआईसीआई बैंक जो सरकारी बैंक है वहां पर तो यहां पर कुछ दिक्कत दिखती है, आने वाले जो कुछ एक ट्रेडिंग सेशन है वहां पर तो जरूर दिखेगी, लेकिन निजी बैंकों पर क्या राय है आपकी?
देखिए, जहाँ तक निजी बैंक है या आईसीआईसीआई का सवाल है, मैं समझता हूँ कि यहाँ अभी भी कंसर्न है, बरकरार है। जो प्रोविजनिंग की प्रतिक्रिया है वो पूरी नहीं हुई है, वो प्रतिक्रिया अभी भी बाकी है और उसके चलते हुए हमने देखा रिजल्ट्स में काफ़ी दबाव देखने को मिला, प्रोविजनिंग में दबाव देखने को मिला। आ, लेकिन ये जो क्लीनिंग ऑफ बैलेंस शीट्स है, इसका डेफिनेटली एक आरबीआई ने जिस तरह की गाइडलाइंस दी हैं इस समय प्रोविजनिंग के ऊपर, काफ़ी सख्त गाइडलाइंस हैं और उसको देखते हुए उनके तहत जिस तरह से प्रोविजनिंग करी जा रही है, तो मेरे मेरे ख्याल से ये क्लीनिंग प्रोसेस जो है बैलेंस शीट्स का, ये ऑन है और आने वाले समय में भी मेरे ख्याल से मुझे लगता है कि थोड़ा बहुत दबाव और देखने को मिल सकता है। जहाँ तक एनपीए का सवाल है या एनपीए या ग्रॉस एनपीए का प्रेशर है या रीस्ट्रक्चर्ड असेट्स जो दोबारा से एनपीए में जा सकती हैं, तो मैं समझता हूँ कि ये एक बड़ा आ, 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 इम्पोर्टेंट इशू है जो कि बैंक में अभी भी रह, रहेगा।
ठीक है, और अब हम टेलीकॉम की बात करते हैं। मुकेश अंबानी जब से जियो लाए हैं ना, तभी से देश की बाकी टेलीकॉम सोच रही हैं कंपनियां कि जिए तो जिए कैसे। जी हां, दिग्गज टेलीकॉम कंपनियों की हालत लगातार बिगड़ रही है। जून तिमाही में देश की सबसे दिग्गज टेलीकॉम कंपनी एयरटेल का मुनाफा करीब पचहत्तर फीसदी गिर गया। पिछले साल की इस तिमाही में ये चौदह सौ बासठ करोड़ रुपए पर था, जो अब घटकर तीन सौ सड़सठ करोड़ रुपए रह गया। वहीं आइडिया सेलुलर की अगर बात करें तो इस तिमाही में आठ सौ पंद्रह करोड़ रुपए का घाटा हुआ है, जबकि पिछले साल अप्रैल जून में कंपनी को दो सौ बीस करोड़ रुपए का मुनाफा था। आय में भी चौदह फीसदी की गिरावट आई है। दरअसल जब से जियो ने मुफ्त कॉल, सस्ते डेटा की स्कीम शुरू की, तभी से जो प्रतिस्पर्धा, जो कंपटीशन कंपनियों के बीच में बढ़ा है, उससे बाकी कंपनियां भी मजबूर हुई ऐसे ही ऑफर लाने के लिए, जिससे इन कंपनियों के मार्जिन को तगड़ा झटका लगा है। सर मित्तल साहब, बाकी जो टेलीकॉम कंपनियां हैं, चाहे आरकॉम को भी ले लें आप, एयरटेल को ले लें, आइडिया को ले लें, यहाँ पे निवेशकों को नुकसान हो रहा है बावजूद इसके कि बाजार भाग रहा है।
जी।
तो इनकी जो कॉल लॉस्ट हो रही है, सिग्नल कब लगेगा वापस, ये लगेगा कि नहीं लगेगा?
देखिए, मुझे लगता है कि एक साल तो थोड़ा प्रेशर रहने की उम्मीद है और मुझे लगता है कि इस सेक्टर में काफ़ी कंसोलिडेशन होगा। जो वीकर प्लेयर्स हैं वो कंसोलिडेट करेंगे, कुछ मर्जर्स होने की आशाएं भी हैं और तीन चार स्ट्रॉन्ग प्लेयर्स रह जाएंगे। जब तीन चार स्ट्रॉन्ग प्लेयर्स रह जाएंगे तब एक इम्प्रूवमेंट का माहौल और स्थिति देखने को मिल सकती है। लेकिन जिस तरह का कंपटीशन इस समय बरकरार है, मेरा अपना यही है कि टेलीकॉम, अगर टेलीकॉम में अगर एक्सपोजर लेना भी है तो better to take exposure in Reliance, जिसमें टेलीकॉम भी है, पेट्रोकेमिकल भी है।
तो अभी टेलीकॉम से दूरी रखें, ठीक है, ठीक है। और अब बात करते हैं ऑटो कंपनी की। देश की सबसे बड़ी ऑटो कंपनी मारुति सुजुकी का मुनाफा इस तिमाही में भी बढ़ा है, लेकिन वो बाजार की उम्मीद से कुछ कम रहा। अप्रैल जून के दौरान कंपनी का मुनाफा चार दशमलव चार फीसदी बढ़कर एक हजार पांच सौ छप्पन करोड़ रुपए रहा। वहीं कंपनी की आय में भी सोलह दशमलव चार फीसदी की बढ़त रही, ये उन्नीस हजार सात सौ सतहत्तर करोड़ रुपए पर रही है। हालांकि राहत की बात यह रही कि मुनाफे में कमी जो आई है वो किसी ऑपरेशनल वजह से नहीं आई है, किसी डिमांड में कमी की वजह से या बिक्री में कमी की वजह से नहीं आई, बल्कि ये मुख्य वजह जो थी मुनाफा घटने की कि डीलरों को जीएसटी की वजह से जो मुआवजा दिया गया एकमुश्त, उसके वजह से मुनाफा कम दिख रहा है। पिछले साल अप्रैल जून के मुकाबले कंपनी ने इस तिमाही में तेरह दशमलव दो फीसदी ज्यादा गाड़ियां बेची है। तो मित्तल साहब, ज्यादा गाड़ियां बेची है, मुनाफा कम हुआ है, निवेशक क्या करें?
जी
मारुति ने काफी मुनाफा दिया है, अब क्या करें?
बिल्कुल, मारुति में जहाँ तक निवेश है, अगर नहीं करा हुआ तो कर भी सकते हैं, क्योंकि जिस तरह से इसके ग्रोथ के नंबर्स आ रहे हैं, तेरह परसेंट, थर्टीन पॉइंट टू परसेंट का इम्प्रूवमेंट इन सेल्स ग्रोथ, और ऐसी आशाएँ की जा रही है कि इसका मार्जिन पे भी अच्छा असर पड़ेगा और मार्जिन में भी इम्प्रूवमेंट देखी जाएगी, जिसका सीधा साधा संबंध प्रॉफिटेबिलिटी से है। तो जो मुनाफा है इस वित्तीय वर्ष में वो इम्प्रूव ही होने की आशाएँ हैं और संकेत हैं। तो मैं समझता हूँ कि अगर मारुति में निवेश है तो बिल्कुल इसमें अपना निवेश बनाए रखें, और अगर निवेश नहीं है तो किसी भी स्तर पर या किसी भी डाउन टर्न में इसको निवेश कर सकते हैं।
तो ये ऑटो स्पेस से मारुति आपके फेवरेट है या कुछ और काउंटर्स भी है जहां पर आपकी नजर है?
देखिए, जहाँ तक मारुति का सवाल है या टाटा मोटर्स का सवाल है, मैं तो समझता हूँ कि टाटा मोटर्स में भी ज़रूर अभी कुछ इश्यूज़ हैं, बट अगर जैगुआर लैंड रोवर की सेल्स वगैरह देखें तो वहाँ अच्छी इम्प्रूवमेंट है और अच्छी इम्प्रूवमेंट देखी जा सकती है। तो वो भी एक ऐसा काउंटर है जिसमें निवेश कर सकते हैं। उसके अलावा ट्रैक्टर कंपनीज हैं, वहाँ भी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ हैं।
चलिए ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया सर आज हमें वक्त देने के लिए। लेकिन जाते जाते एक बार दर्शकों को ये याद दिला दें, इकतीस जुलाई के पहले अपने आईटी रिटर्न जरूर भर दीजिए। बावजूद इसके कि आपका कोई पेनल्टी नहीं लगेगी इस साल के लिए अगर आप टाइम पर नहीं भरते हैं, लेकिन फिर भी जिन लोगों ने वो डिमोनेटाइजेशन के वक्त दो लाख से ज्यादा अगर आपने कैश जमा किया अपने बैंक अकाउंट में, तो ये आपके लिए अनिवार्य है कि इस इकतीस जुलाई के पहले आप अपना आईटीआर जरूर दाखिल करें। नमस्कार।
और उसके अलावा कैरी ओवर।